Hello friends, welcome to my YouTube channel DHYEYA STUDENT। तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे कि vibhajyata ka niyam, जैसे कोई बड़ी संख्या रहती है तो उसको कैसे एक पता लगाएँ कि ये इस संख्या से कट सकती है। तो हम शुरू करते हैं, क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा होगा, पाँच से छः मिनट या सात मिनट से भी आगे जा सकता है। तो हम शुरू करते हैं और हम आज पढ़ेंगे दो, चार, आठ, तीन, नौ और पाँच का कि ये कैसे पता लगा सकता है कि हाँ ये जो संख्या है ये कैसे इस संख्या से कैसे कट सकती है। तो इस चलिए हम शुरू करते हैं। तो पहले हम दो को लेते हैं। दो का रूल ये है कि आ, जो आखिरी का आखिरी का एक अंक अगर दो से कटता रहे तो वो आ, वो दो से विभाज्य। जैसे हम कोई संख्या लेते हैं, कोई भी संख्या लेते हैं, मान लीजिए पाँच छः सात आठ नौ पाँच एक दो, इसको लेते हैं। तो ये हम देखेंगे तो एक इस आ, कैसे पता लगेगा कि हाँ ये दो से अब विभाज्य है। तो हम इसको लास्ट में देखेंगे हाँ लास्ट में दो है तो ये दो से विभाज्य होगा। तो ये, और उसके बाद अब चार को देखेंगे, चार में अब चार में लास्ट के हम दो अंक देखेंगे, अगर वो दो अंक चार से अगर में विभाजित रहेगा तो समझिए कि पूरी संख्या चार से कट जाएगी। तो हम देखेंगे दो लास्ट का, तो हाँ ये दोनों चार से फोर थ्री या ट्वेल्व, ये चार से विभाजित है, तो ये समझ लीजिए चार से ये विभाज्य है। और आठ में क्या रूल है कि इसमें लास्ट के दो, इसमें लास्ट के तीन, अगर लास्ट के तीन ये आठ से विभाजित हैं तो ये समझ लीजिए कि आठ से ये पूरा पूरा कट जाएगा। और इस पर आप चेक भी कर सकते हैं, आप ये जो five six seven eight nine five one two है तो इसको आप चेक भी कर सकते हैं। ठीक है, हम खुद ही चेक कर लेते हैं। लास्ट का थ्री अंक है, मान लीजिए फाइव वन टू है, तो इसको एट से काटेंगे तो ये कट रहा है कि फिर चेक करेंगे हम कट रहा है कि नहीं कट रहा है। तो एट सिक्स जा फोर्टी एट हो जाएगा, आठ छः अड़तालीस, उनचास, तीन थ्री बचा बत्तीस हो गया, आठ चौक बत्तीस, तो ये ये सिक्सटी फोर, ये आठ, ये इसका जो लास्ट का है वो आठ से कट रहा है, तो ये पूरी संख्या आठ से भी विभाज्य होगी। ये आठ का रूल है। इसका एक ये जो इसका एक रूल और है, मतलब कि आगे आगे भी हम निकाल सकते हैं, जैसे कि दो की पावर एक है तो लास्ट का इसका जो है एक अंक अगर विभाज्य रहेगा तो दो से विभाज्य हो जाएगा। दो की पावर दो है यानी मतलब कि चार है तो लास्ट का दो अंक इससे दो अंक यहाँ पे है कि लास्ट का लास्ट का दो अंक तो चार से विभाज्य होगा। दो की टू की पावर थ्री है आठ, लास्ट का तीन अगर आठ से विभाज्य है तो लास्ट का तीन अंक आठ से विभाज्य तो वो आठ से विभाज्य होगा। दो की पावर चार है सोलह, अगर चार अंक सोलह से विभाज्य है तो ये पूरी संख्या सोलह से विभाज्य होगी। अगर टू की पावर फाइव है बत्तीस। तो अगर ये ये पाँच अगर बत्तीस से विभाज्य है तो ये पूरी संख्या बत्तीस से विभाज्य होगी, अगर नहीं होगी तो बत्तीस से विभाज्य नहीं होगी। तो हम समझ चुके हैं कि दो चार आठ का रूल क्या होता है। दो का रूल होता है कि आखिरी का दो, आखिरी का एक अंक इससे दो से विभाज्य होगा। चार का रूल क्या है कि लास्ट का जो दो अंक है ये चार से विभाज्य होना चाहिए। आठ में क्या होगा कि लास्ट का तीन अंक है वो आठ से अगर विभाज्य है तो वो पूरी संख्या आठ से विभाज्य होगी। अब हम देखते हैं तीन का रूल क्या है। तीन का रूल क्या है कि कैसे पता लगाएँगे कि हाँ ये संख्या तो तीन से विभाज्य होगी। ये हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसमें एग्जाम में ऐसे आते हैं जैसे कि फाइव सिक्स सेवन स्टार दे देगा, उसके बाद एट नाइन दे देगा, उसके बाद पता पूछेगा कि ये लास्ट का जो मिसिंग नंबर है इसको आप बताएँ, और ऑप्शन दे देगा उसमें। तो इसलिए इसको पढ़ रहे हैं। और ये ये कहीं कहीं उसमें भी जैसे कोई भी क्वेश्चन फंसा था कि हाँ किससे काटे, तो वहाँ पे भी ये इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर हम इसको लगाते रहेंगे, कम से कम सात से आठ क्वेश्चन लगाएंगे तो हमारी इसमें अच्छी खासी इसमें बन जाएगा स्पीड। तो इसलिए ये बताया जा रहा है। और इसके एग्ज़ाम भी कम से कम दो, एक से दो क्वेश्चन आ जाते हैं हर एग्ज़ाम में आते हैं। हाँ, तो हम आते हैं तीन का रूल क्या है। तीन का रूल ये है कि जैसे कि हम फिर ये संख्या ले लेते हैं five six seven eight nine five one two. अब हम देखेंगे कि ये तीन से कट रहा है कि नहीं। एक तो अब हाँ, एक ये भी विधि है कि हम तीन से एक एक करके काट सकते हैं, लेकिन हम एक और इसमें दूसरा रूल क्या है कि पहले हम जोड़ेंगे, इसको सबको जोड़ लेंगे। तो हम इसलिए जोड़ते हैं छः पाँच ग्यारह, ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह आठ छब्बीस, छब्बीस नौ पैंतीस, पैंतीस पाँच चालीस, एक इकतालीस, एक तिरालीस। तो ये तीन से नहीं कट रहा है तो ये तीन से विभाज्य नहीं होगा। और मान लीजिए हम लेते हैं कोई और संख्या लेते हैं कि जो कि तीन से आ, ये तो तीन से, तो हमें पता लगे कि तीन से नहीं कटेगा। और जैसे हम लेते हैं, जैसे अगर हम लेते हैं इसी को five six seven eight nine five one two है और इसी में टू और ऐड कर देते हैं। अब हम इसको चेक करेंगे कि ये थ्री से कटेगा कि नहीं, तो हम फिर से वही करेंगे। तो यहाँ पे तिरालीस आया था तो यहाँ पे दो और ऐड हो गया तो ये फोर्टी फाइव हो गया। अब इसको हम चेक करेंगे तीन से कटेगा तो नहीं, तीन एक तीन, एक चार, तीन पच्चीस पंद्रह, तो ये पंद्रह, तो ये पैंतालीस, ये तीन से कट गया तो ये पूरी संख्या तीन से विभाज्य होगी। तो तीन का नियम ये है कि उसका पूरी संख्या का ऐड करके इसका नियम हम लिख देते हैं यहाँ पे कि संख्याओं का योग, संख्याओं का योग बटे तीन, कि तीन से विभाज्य है कि नहीं, तो वो पता चल जाएगा कि हाँ ये संख्या तीन से विभाज्य है। अब हम देखेंगे नौ का रूल क्या है, तो नौ का भी रूल एकदम सेम इसी की तरह है, बस खाली यहाँ पे तीन की जगह नौ हो जाएगा। संख्याओं का योग बटे नौ। ये आप चेक कर सकते हैं, कोई भी संख्या रहेगी। तो अब जैसे कि अब नाइन का टेबल हम पढ़ लेते हैं, नाइन नाइन टू जा एट्टीन है तो आठ एक वन प्लस एट है, नाइन बटे नाइन। और नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन है, टू प्लस सेवन, नाइन बटे नाइन। और नाइन फोर थर्टी सिक्स है तो सिक्स नाइन मतलब कि इसका जो ऐड रहेगा वो नाइन मतलब नौ से विभाज्य रहेगा। इसका पूरी संख्या का जोड़ेंगे पहले और उसके बाद उसको नौ से विभाज्य कर देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि हाँ ये संख्या नौ से विभाज्य है कि नहीं है। तो थ्री और नौ का रूल सेम है। अब हम पढ़ेंगे फाइव का रूल। फाइव का रूल तो बहुत ही इजी है। इसके, इसमें क्या है कि जिस संख्या के अगर कोई भी संख्या लिखा हो चार पाँच छः सात आठ नौ, लास्ट में जीरो लगा है या फाइव लिखा है, जीरो लगा हुआ है या फाइव लिखा हुआ है तो वो संख्या पाँच से विभाज्य होगी। ये आसानी से हम पता लगा सकते हैं। कोई भी संख्या हो, अगर आठ नौ बारह तेरह पंद्रह है तो ये संख्या पाँच से विभाज्य होगी क्योंकि ये लास्ट में इसमें पाँच है। तो हम आज रूल देखें दो का, चार का, आठ का, तीन का, नौ का, पाँच का। आगे के वीडियो में हम बताएंगे सिक्स का, सेवन का और उसमें इलेवन का बताएंगे। ये, ये इलेवन का तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, ये अक्सर आते हैं। इसका एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं कि इसमें दो के, दो का नियम क्या है कि इसमें आखिरी एक अंक दो से विभाज्य होगा। दूसरा चार का नियम क्या है कि लास्ट का दो अंक चार से विभाज्य होगा। आठ का नियम है लास्ट का तीन अंक, आ, तीन अंक आठ से विभाज्य होगा तो संख्या आठ से कट जाएगी। तीन का नियम क्या है, पूरी संख्या को ऐड करेंगे, संख्याओं का योग बटे तीन। नौ का रूल क्या है कि संख्याओं का योग बटे नौ। पाँच का रूल क्या है कि लास्ट में जीरो या फाइव हो तो वो पाँच से संख्या विभाज्य होगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। और हाँ, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करिए और वीडियो पूरा देखिए। और इसका हम एमसीक्यू भी करवाएंगे लास्ट में, जो अभी कम, कम से कम दस पंद्रह वीडियोस पड़ जाएंगे तो हम पूरा उसमें एक मिक्सअप करवा के पूरा एमसीक्यू करवाएंगे। और ठीक है फ्रेंड्स, आज के इतना ही, thank you.